नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी को Heera's CookBook में। आज मैं शेयर करने वाली हूँ हरी मटर से बनने वाली बहुत ही टेस्टी नाश्ते की रेसिपी। इसके लिए यहाँ पे मैंने आधा कप मटर ली है और पानी को उबलने के लिए रख दी थी। पानी में उबल आ चुका है तो इसमें हरी मटर को डाल देते हैं और इसको हम यहाँ पे पकाएंगे। तो हमें यहाँ पे पाँच से छः मिनट तक पकाना है इसी तरह से मीडियम फ्लेम में। उसके बाद मटर जो है पक गया है, इसको मैं निकाल देती हूँ और साइड में रख देती हूँ। और यहाँ पे मैंने एक कप एक कप नहीं, टू थर्ड कप गेहूं का आटा ली है। फिर इसमें हम डाल देंगे तीन टेबल स्पून जितना बेसन। बेसन तो ये जो नाश्ता है बहुत ही खस्ता बनता है और साथ में और भी टेस्ट बढ़ जाता है। स्वाद के हिसाब से नमक और तीन चुटकी जितना काला मिर्च का पाउडर डाल देंगे। इससे नाश्ते में एक अच्छा टेस्ट आ जाता है। फिर इन फिर इनको हम आटा और बेसन के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे आपको और भी खस्ता बनाना है तो थोड़ा सा तेल या घी ऐड कर सकते हैं। फिर मैं यहाँ पे मैंने ली है पानी और पानी को हम थोड़ा थोड़ा डालते हुए इसका एक डो तैयार कर लेना है। डो जो है सेमी सॉफ्ट डो बनाकर तैयार कर लेना है। तो डो जो है मेरा बन के तैयार है। अब हम इसको यहाँ पे रख देते हैं थोड़ी देर के लिए, 10-15 मिनट के लिए। तब तक हम आगे का प्रोसेस करते हैं। तो यहाँ पे ली है मैंने 100 ग्राम पनीर। ये जो पनीर है इसकी जगह आप यहाँ पे आलू का भी यूज कर सकते हैं। तो एक ग्रेटर लेंगे और बड़े साइड से हम पनीर को ग्रेट कर लेंगे। ध्यान रखिए कि पनीर को बड़े साइड से ही ग्रेट कर लेना है। तो यहाँ पे जो है मैंने पनीर को ग्रेट कर ली है। अब हम पनीर को भी रख देते हैं साइड में और इसका हम आगे का प्रोसेस करते हैं। तो ये जो मटर है ये ठंडा हो चुका है, इसको मैंने ले ली है और ग्लास लेंगे, इससे इसके पीछे वाले साइड से हम इसको मिक्स कर सक देंगे। अगर आपके पास मेसर है तो मेसर का भी यूज कर सकते हैं। अच्छे से हमें मिक्स कर देना है। फिर हम इसमें डाल देंगे पनीर मेस किए हुए मटर में। फिर एक मीडियम साइज़ का चॉप किया हुआ प्याज डाल देंगे। साथ में हम डाल देंगे एक टुकड़ा अदरक को मैंने कद्दूकस करके रखी थी। साथ में हम कटा हुआ हरी मिर्च भी डाल देंगे। मिर्च आप कम या ज़्यादा ले सकते हैं, बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मिर्च स्किप भी कर सकते हैं। और हरा धनिया को भी डाल देंगे। साथ में अब हम कुछ मसाले का यूज़ करेंगे, जैसे कि एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक चौथाई चम्मच धनिया पाउडर। उसके बाद एक चौथाई चम्मच आमचूर पाउडर डालेंगे थोड़ा चटपटा फ्लेवर के लिए। साथ में हम चाट मसाला भी डाल देंगे, इससे अच्छा टेस्ट आता है। इन मसालों को डालने के बाद हम पनीर और मटर में अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से मिक्स कर दी है। स्टफिंग जो है बनके तैयार है। नमक हम बाद में यूज़ करेंगे। फिर यहाँ पे जो डो है इसको यहाँ पे एक मिनट के लिए अच्छे से सॉफ्ट कर लेते हैं। इसको सॉफ्ट करने के बाद ये जो स्टफिंग है इसको लेंगे और इसमें हम नमक डाल देंगे।
नमक को हमें।
बिल्कुल एंड टाइम में डालना है। पहले नमक डालेंगे तो प्याज से पानी निकल जाएगा और पूरा स्टफिंग नाश्ता ख़राब हो जाएगा। तो।
स्टफिंग को साइड में रख देते हैं और एक लोई को ले लेते हैं। इसमें थोड़ा सूखा हुआ आटा लगाएँगे और इसको हम बेल लेते हैं। तो हमें यहाँ पे एक रोटी की साइज़ का बेल लेना है। एक रोटी को मैंने बेल ली है। बेले हुए रोटी को साइड में रख देंगे और दूसरे वाले लोई को भी ले लेंगे और सेम तरीके से सेम साइज़ का हम यहाँ पे बेल लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे दूसरे वाले रोटी को भी बेल कर तैयार कर ली है। तो ये जो स्टफिंग है इसको हम यहाँ पे रख देते हैं एक रोटी के ऊपर। स्टफिंग जो है हमें अच्छे से भर देना है। ये जो स्टफिंग है खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है। तो यहाँ पे मैंने स्टफिंग को अच्छे से भर दी है। अब स्टफिंग को बराबर से हमें भरना है। उसके बाद ये जो दूसरी वाली रोटी मैंने बेल कर रखी थी इसको रख देंगे और ऊपर से रख देंगे। तो थोड़ा सा हम इस तरह से बंद कर देंगे। बंद करने के बाद हम साइड से इसको इस तरह से उठाते हुए इसका एक प्यारा सा डिजाइन कर कर तैयार कर देंगे। तो ये जो नाश्ता है बहुत ही कम समय में बनती है। आप इसको सुबह के टाइम या बच्चों के लंच बॉक्स के लिए भी बना सकते हैं। खाने में हेल्दी और टेस्टी दोनों ही होते हैं। तो ये जो है ये बन के तैयार है और दूसरे वाले को भी मैं सेम तरीके से बेल लूँगी। तो तेल को मैंने पहले से प्री हीट कर ली थी, तेल गर्म है तो इसमें हम इस नाश्ते को डाल देते हैं। तेल का जो है हीट मीडियम होना चाहिए और गैस की फ्लेम को भी लो टू मीडियम रखते हुए हम इसको फ्राई कर लेंगे।
एक साइड से दो।
से तीन मिनट सीखने के बाद हम इसको पलट देंगे और दू, दूसरे साइड से भी हम इसको फ्राई कर लेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे। दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी आपसे, आप वीडियो पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा, इससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा ताकि आपके दोस्तों आपकी फैमिली तक मेरी रेसिपी पहुंच सके और, और मुझे थोड़ा सा मोटिवेशन मिल सके। तो दोस्तों इसको हम दोनों साइड से पलटते हुए अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। उसके बाद इसको हम निकाल देंगे और दूसरे वाला जो था इसको भी सेम तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो ये जो नाश्ता था इसको मैंने निकाल दी है। अब हम इसको बीच में से काट देते हैं और इसको सर्व कर देते हैं। तो आप इसको लंच बॉक्स में दे, दे सकते हैं बच्चों को और सुबह के टाइम भी दे सकते हैं। वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।